हलो फ्रेंज वेल्कम टू डिटल किचन में शमीम पटेल आज मैं आपके साथ फास्पूट रेशिपी सेयर करूंगी तंदूरी बर्गर तो आए इससे बनाना शुरू करते हैं तंदूरी बर्गर बनाने के लिए जो इंग्रिदेंज चाहिए वर न objects ले बर्गर के बन talk ले तिक बनाने के लिए 500 ग्रामजब लिस चिकन वन टी स्पून जीरा पाउडर वन टी स्पून ब्लेच पेपर पाउडर वन टी September लेमन जूस टू टेबल स्पून चौपक्या लसन वन टेबल इस्पुन चिली गार्लिक सोस, स्प्रिंग ओनियन और हरा धनिया बारिक कटा हुआ, टु टेबल इस्पुन तन्दूरी मसाला, वन एग, दही मायोνिस की चत्नी बनाने के लिए 1.5 कष दही, मायोनिस, फुदीना हरा धनिया बारिक कटा हुआ, 1 Beginns चाट मसाला, 1 ब्लेक पेपर पाउडर, वन टीस्पून ओरेगानू, नमक स्वाद अनुसार, तंदूरी मायोनिस, स्लाइस चीज, पत्ता को भी के पत्ते, ओनियन ड्रिंग, कुकूंबर स्लाइस याने काकडी स्लाइस, सबसे पहले हम बर्गर की टिकी रेडी कर लेंगे, एक चोपर या मिक बॉक्सर में बॉनलेस चिकन डाले, जीरा पाउडर, ब्लेक पेपर पाउडर, लेमन जूस, चोप लसन, तंदूरी मसाला, चिली गार्लिक सोस, स्प्रिंग ओनियन और राधनिया कटा हुआ, अन्डा, नमक इन सबकों मिक्सर में चिकन का कीमा बना लेंगे यह हमारा टिकी का कीमा रेडी है वह हम इसे टिकी बनाएंगे हाथों में थोड़ा ओल लगाएं और बर्गर के साइस की टिकी बना लेंगे देखें इस तरह से बर्गर här है नालेंगे और इस तरह दूसरी टिकी ऩारलेडेज़ कर लेंके कैंगे अब सफिए ओम इस टिकी को एक इसेलो फ्राइब करेंगे एक फ्राइब पेन में देल्टकेज बर्ढ़ार करें सबाइन दूसरी मायोना ०धि यह सेडती लगतर हैं दही मायोनिस की चटनी रेडी करेंगे, एक बावल में मायोनिस डालें, दही, चाट मसाला, जीरा पाउडर, ब्लैक पेपर पाउडर, औरेगानू, अरा धनिया, फुदी नबारिक कटा हुआ, नमक, इन सब चीजों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, इस बर्गर के बन को मैंने वन बाई टू कर लिया है, इस तरह से, अब इस दोनों पार्ट के ओपर हम तंदूरी मायोनिस लगाएंगे, दोनों पार्ट के ओपर हम तंदूरी मायोनिस लगाएंगे, इस तरह से, अब एक पार्ट के ओपर दही की चटनी लगाएंगे, दही मायोनिस की चटनी, इस तरह से, पता को भी कपता रखेंगे, टिक्की रखेंगे, ओनियन की रिंग रखेंगे, कूकुम्बर स्लाइज रखेंगे, चाट मसारा डालेंगे, बलेक पेपर पाउडर डालेंगे, डालेंगे, लाइस चीज रखेंगे, और बर्गर का दूसरा पार्ट इसके ओपर बंद कर देंगे, इस तरह दूसरे बर्गर भी रेडी कर लेंगे देखे फ्रेंड्स यह हमारा चिकन तंदूरी बर्गर रेडी है इसे मैंने स्लाइस चीज पुदीने के पत्ते और चेरी के पिसीस से गार्निश किया है आप इसे ओवन में गरम करके सर्व कर सकते हैं आप इसे जरूर ट्राइ करें अगर आपको मेरी डेस से भी पसंद आए तो आप प्लीज इसे लाइक, शेर और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें